So guys finally Infinix Note 40 series को ग्लोबल मार्केट के अंदर लॉन्च कर दिया गया है और यह सीरीज इंडियन मार्केट में अप्रैल के फर्स्ट वीक में लॉन्च हो सकती है। इस सीरीज में गाइस चार मॉडल्स होंगे, जिसमें infinix Note 40 होगा, इसका प्रो मॉडल होगा जिसमें आपको दो वेरिएंट्स 4G और 5G देखने को मिलेंगे। वहीं इसका highest variant Infinix Note 40 Pro Plus 5G भी देखने को मिलेगा। इस सीरीज के दोस्तों सभी स्मार्टफोन्स के बारे में काफी सारी इन्फॉर्मेशन निकलकर सामने आ चुकी है, लेकिन आज की इस वीडियो में गाइस हम इस सीरीज के highest variant Infinix Note 40 Pro Plus 5G के बारे में बात करने वाले हैं, जिसमें काफी सारे एडवांस फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे और अपने आप में दोस्तों यह स्मार्टफोन एक बेस्ट प्राइस पॉइंट पर लॉन्च किया जाएगा। तो अगर आप भी दोस्तों इस फोन को लेने के लिए एक्साइटेड हैं तो आज के इस वीडियो में दोस्तों इस फोन के हम सभी फीचर्स के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि दोस्तों फिलहाल अभी निकलकर सामने आए हैं। तो स्वागत आप सबका Tech Roj पर। जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक बने रहिए और दोस्तों चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहे। सो दोस्तों जैसा कि आप सबको मालूम है कि infinix की तरफ से एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन्स आपको काफी बढ़िया प्राइस पर ही देखने को मिल जाते हैं, जिनमें एडवांस लेवल के फीचर्स तो आपको देखने को मिलते ही हैं। इसके अलावा दोस्तों इनकी डिजाइन वगैरह भी काफी ज्यादा अट्रैक्टिव होती है। अब infinix की तरफ से infinix Note 40 series जल्द ही मार्केट के अंदर आने वाली है, तो फटाफट से बात करते हैं इस सीरीज की highest variant Infinix Note 40 Pro Plus 5G के बारे में और देखते हैं कि इसकी कैसा स्मार्टफोन ये आप सबके लिए रहने वाला है। अगर फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों हम बात करते हैं स्मार्टफोन की डिजाइन के बारे में, तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि इस फोन की जो डिजाइन है वो निकलकर सामने आ चुकी है, जो कि देखने में दोस्तों पिछले साल लॉन्च हुए Infinix 030 5G smartphone से काफी मिलती जुलती है, जिसका बैक दोस्तों आपको वीगन लेदर का देखने को मिलता है। साथ ही triple camera setup flash light के सपोर्ट के साथ में यहाँ पर आपको दिया गया है। वहीं फ्रंट साइड की अगर बात करते हैं तो फ्रंट साइड में यहाँ पर आपको एक बड़ी कर्व डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि पंच होल के कटआउट के साथ में आएगी। तो डिजाइन वाइज दोस्तों स्मार्टफोन काफी स्टाइलिश रहने वाला है और डेफिनेटली काफी कमाल की इन फीलिंग यहाँ पर आपको मिल जाएगी। अगर डिजाइन के बाद दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको 6.78 इंचेस की एक 3D curved AMOLED display देखने को मिलेगी, जो कि फुल एचडी प्लस रेजोल्यूशन के साथ में आएगी। साथ ही 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट यहाँ पर आपको दिया जाएगा। तो ब्राइटनेस और कलर्स वगैरह दोस्तों डिस्प्ले में काफी बढ़िया रहेंगे। अगर आपको वीडियो वगैरह देखना पसंद है तो डेफिनेटली काफी कमाल का व्यू एक्सपीरियंस आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगर डिस्प्ले के बाद दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको 6 नैनोमीटर फैब्रिकेशन पर बना MediaTek Dimensity 7020 chipset देखने को मिलेगा, जिसका एंटूटू स्कोर लगभग दोस्तों 4 लाख से भी ज्यादा है। तो गेमिंग वगैरह दोस्तों स्मूथली यहाँ पर आप कर पाएंगे। वहीं स्मार्टफोन में दोस्तों आपको ट्वेल्व जीबी की रैम देखने को मिलेगी, जो कि टू फिफ्टी सिक्स जीबी तक की स्टोरेज के साथ में आएगी। अगर नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन के अंदर कैमरा सेटअप के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको रियर साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जिसका मेन सेंसर रहेगा दोस्तों 108 मेगापिक्सल का, जो कि ओएस के सपोर्ट के साथ में आएगा। साथ ही 2 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens and 2 megapixel का मैक्रो सेंसर यहाँ पर आपको मिल जाएगा। वहीं स्मार्टफोन के फ्रंट साइड में दोस्तों 32 मेगापिक्सल का एक सेल्फी कैमरा आपको मिलता है, जिससे काफी कमाल की सेल्फीज और वीडियो कॉलिंग वगैरह दोस्तों आप कर सकते हैं। तो ओवरऑल दोस्तों कैमरा यहाँ पर काफी डिसेंट दिया गया है, डेफिनेटली काफी कमाल की फोटोग्राफी वगैरह स्मार्टफोन से आप कर सकेंगे। अगर कैमरे के बाद दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं स्मार्टफोन के अंदर बैटरी के बारे में, तो यहाँ पे गाइस आपको 4500 mAh की एक बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि 100 वाट की वायर चार्जिंग एंड 20 वाट की वायरलेस चार्जिंग के सपोर्ट के साथ में आएगी। इस वायरलेस चार्जिंग के लिए आपको 3000 mAh की बैटरी के साथ में आने वाला मैक चार्जिंग डिवाइस देखने को मिलता है, जो कि लगभग 12 मिनट के अंदर आपकी स्मार्टफोन की बैटरी को 50% तक चार्ज कर सकता है। वहीं स्मार्टफोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर का सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा, साथ ही आईआर सेंसर और एनएफसी का सपोर्ट भी यहाँ पर आपको दिया गया है। वहीं ये स्मार्टफोन दोस्तों XOS 14 पर वर्क करेगा, जो कि out of the box Android 14 के साथ में आएगा, जिसमें दो साल का आपको मेजर अपडेट देखने को मिलेगा, साथ ही तीन साल का सिक्योरिटी अपडेट्स भी आपको देखने को मिल जाएगा। अब अगर बात करते हैं दोस्तों स्मार्टफोन की प्राइसिंग के बारे में, तो फोन की प्राइसिंग हो सकती है लगभग सत्रह से अठारह हजार के आसपास। इसके साथ ही गाइस ये स्मार्टफोन इंडियन मार्केट के अंदर अप्रैल के फर्स्ट वीक में लॉन्च किया जा सकता है। सो गाइस ये थी सारी information Infinix Note 40 Pro Plus 5G smartphone के सभी स्पेक्स के बारे में। आप हमें बताइए कि आप इस फोन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस फोन को लेने में इंटरेस्टेड होंगे। अगर आपका कोई और भी कमेंट होगा तो आप वो भी लिख सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और दोस्तों चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इसी तरह के टेक वीडियोस मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, अब तक के लिए good bye, have a nice day.